गुड मॉर्निंग आज हम मार्किंग ऑफ एथलेटिक्स track के अंतर्गत relay races के बैटन एक्सचेंज जोन कैसे मार्क किए किए जाते हैं, आज हम इस वीडियो के अंदर समझेंगे। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। Four into hundred metre relay race. Relay race जो है वो टीम इवेंट होती है। इसमें चार प्लेयर होते हैं और दो एक्स्ट्रा प्लेयर भी होते हैं। इसमें एक एथलीट जो है वो 100 मीटर डिस्टेंस कवर करता है, फिर वो नेक्स्ट प्लेयर को बैटन देता है। इसी तरह से जो बैटन एक्सचेंज करते हुए जो है वो फिनिशिंग लाइन तक एथलीट रन करते हैं। इसमें लेन की बाउंडेशन होती है। जब लेन की बाउंडेशन होगी तो स्टैगर दिया जाएगा, तो इसमें फुल स्टैगर दिया जाता है। अब इसमें हम जो बैटन आप देख पा रहे हैं इस पिक्चर के अंदर, इस पिक्चर के अंदर जो है इसमें बैटन टेक ओवर जोन हम ड्रा करते हैं जो कि 20 मीटर का होता है। उसके अलावा एसेलरेशन जोन भी जो है 10 मीटर का बनाया जाता है। एसेलरेशन जोन का पर्पस होता है कि एथलीट जो है मैक्सिमम स्पीड के अंदर जो है बैटन को एक्सचेंज करे, ठीक है। जैसे हम अब जो फर्स्ट लेन है उसके लिए अगर हम स्क्रैच लाइन हमें कैलकुलेट करनी है तो जैसे कि आपको पता है यहाँ से 200 मीटर स्टार्ट होती है, ठीक है, यहाँ से 200 मीटर स्टार्ट होती है इस पॉइंट से, और अगर हम इसके पीछे जाएंगे 84.39 मीटर तो आपके पास ये लाइन आपको दिख रही है, ये स्ट्रेट का हमारा डिस्टेंस होता है। अब हम इससे क्या करेंगे, कील यहाँ से कीलें लगाएंगे तीस तीस सेंटीमीटर जो बॉर्डर है उससे हटकर, और 15.61 मीटर हम पीछे जाएंगे और हमारे पास ये वाला एरिया जो आपके पास दिख रहा है, आ, ये मार्क, ये फर्स्ट लेन के लिए स्क्रैच पॉइंट होगा, ठीक है, आ, ये वाला, ठीक है, ये स्क्रैच पॉइंट होगा फर्स्ट लेन के लिए, ठीक है। तो इसके 10 मीटर पीछे और 10 मीटर आगे, ठीक है, ये बैटन टेक ओवर जोन बनेगा, ठीक है। और हम इसको उसके बाद इसके 10 मीटर पीछे जो है एसेलेरेशन जोन, ठीक है। इसी तरह से ये सेकंड लेन के लिए भी बन जाएगा, सेकंड स्क्रैच लाइन भी फर्स्ट लेन के लिए जो लेन है उसके लिए बन जाएगी। थर्ड स्क्रैच लाइन भी जो है हमने यहाँ से 15.61 मीटर कीले लगाते हुए पीछे जाना है, और ये आपको ये वाला ही आपको दिखाई दे रहा है, ये scratch line third scratch line हो जाएगी। अब हम बाकी लेन्स के लिए Second, third, fourth, fifth to fifth to eight length के लिए जो हमने स्क्रैच लाइन ड्रा करनी है उसको हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम फार्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। एक तो सीधा फार्मूला यूज़ हो, अगर फार्मूला करने फार्मूला जब हम यूज़ करेंगे तो उस फार्मूला जो स्क्रैच लाइन का है वो रहता है T minus D S upon T multiply full stagger of that line, ठीक है, दैट लेन है, ठीक है। तो टी क्या है, टोटल डिस्टेंस ऑफ कर्व, ठीक है, दोनों कर्व का जो टोटल डिस्टेंस है वो ऑलरेडी हमने कैलकुलेट किया हुआ है two two three one point two two metre, ठीक है। उसके बाद डी एस, डी एस क्या होता है, curve distance up to that scratch line, ठीक है। तो हमने क्या करना है, इस फार्मूले के अंदर वैल्यूज़ को पुट करना है। टोटल कर्व कर्व जो है हमारी two thirty one point two two metre होती है, ठीक है। और फर्स्ट स्क्रैच लाइन जो है, क्योंकि फर्स्ट स्क्रैच लाइन के अंदर एथलीट जो है वो हंड्रेड मीटर ही डिस्टेंस कवर कर रहा है, ठीक है। यहाँ तक कितना करता है, हंड्रेड मीटर, ठीक है। तो ये हमारे पास हंड्रेड मीटर आ गई और टोटल कर्व का जो वैल्यू है वो ऑलरेडी हमें पता है, ठीक है। हमने क्या करना है, जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास 0.56 मीटर आ जाएगी, ठीक है। अब हम अभी हम फुल स्टैगर की वैल्यूज़ में मल्टीप्लाई नहीं करते हैं, ठीक है। तो <clears throat> सेकंड स्क्रैच लाइन हम हमने निकालनी है, तो उसके लिए सेम रहेगा, पर इसके लिए जो हमारी कर्व डिस्टेंस है, क्योंकि इसमें क्या है, जो सेकंड वाला स्क्रैच लाइन यहाँ पे ड्रा होगी, ठीक है, यहाँ तक आप देखेंगे तो कि एथलीट जो है एक पूरी कर्व यूज़ कर रहा है, ठीक है। इसमें एथलीट क्योंकि स्क्रैच सेकंड स्क्रैच लाइन ये वाला एरिया है, तो इसमें एथलीट पूरा एक कर्व जो है यूज़ कर रहा है, तो इसमें वैल्यू आ जाएगी 15.61 मीटर, जो कि हाफ कर्व की वैल्यू होती है। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे 0.5 मीटर जो है हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। थर्ड स्क्रैच लाइन जब हम कैलकुलेट करेंगे, इसमें आप देखेंगे थर्ड स्क्रैच लाइन यहाँ पर ड्रा होगी। इसमें क्या है, हम इसमें टोटल जो कर्व डिस्टेंस है, ठीक है, वो है 231.22 मीटर, क्योंकि इसमें कम कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है एथलीट, कर्व कर्व डिस्टेंस, इसमें और कर्व डिस्टेंस देखें जो बनता है वो है कम है 15.61, ठीक है। हमने ऑलरेडी इस इधर देखा था कि हमने 15.61 जो है लेस किया था उसमें scratch line, third scratch line के लिए। तो जब हम वो माइनस करेंगे 215.61 मीटर आ जाएगा। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी पॉइंट ज़ीरो सिक्स मीटर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसी तरह से जो है स्क्रैच लाइन की आप स्टैगर की जो वैल्यूज़ है, सेकंड लेन लेन के लिए जो स्टैगर यूज़ करता है, हम स्टैगर ऑलरेडी हमने कैलकुलेट किया है, वो रहता है seven point zero four metre, ठीक है। जब इसको कैलकुलेट करेंगे ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। इसी तरह से थर्ड जो स्टैगर होता है वो उसकी वैल्यू होती है फोर्टीन पॉइंट सेवन वन मीटर, ठीक है। तो जब हम इसको सभी को कैलकुलेट कर लेंगे, इसी तरह से scratch line second scratch line की वैल्यूज़ भी कैलकुलेट कर लेंगे, थर्ड लाइन स्क्रैच लाइन के लिए वैल्यू जो हम कैलकुलेट कर लेंगे। अब हमने क्या करना है, जैसे इसमें वैल्यू आ रही है 3.94 मीटर, ठीक है। तो हमने क्या करना है, जो हमारे पास जैसे यहाँ से सेंटर वैल्यू जो पॉइंट होता है जहाँ से हम रेडियस ड्रा करते हैं, तो हमने क्या करना है, जैसे ये जो स्क्रैच लाइन है फर्स्ट लेन के लिए, उसके ऊपर से जाते हुए एक लाइन ऐसे ड्रा कर लेनी है, ठीक है। एक व्यक्ति जो है वहाँ रहेगा, ठीक है। अब हमने क्या करना है, सेकंड लेन के लिए क्या करना है, यहाँ से आपने थ्री पॉइंट जो वैल्यू है यहाँ पर कितनी है, 3.94 मीटर, ठीक है। तो हमने क्या करना है, यहाँ सर कीलें लगानी है, ठीक है, और 20-20 सेंटीमीटर छोड़ छोड़ कर, ठीक है, और 20-20 सेंटीमीटर छोड़कर जब हम कीले लगाएंगे, उसके बाद हमने जो वैल्यू है वो जो वैल्यू है वो आ जाएगी हमारे पास 3.94 मीटर जब आ जाएगी तो हमने यहाँ पर उसका मार्क लगा लेना है, ठीक है। वो हमने लगाना सेंटर से ही है, ठीक है, क्योंकि तिरछा मार्क लगा, जैसे वो हमने मार्क लगाया और उसके बाद हमने यहाँ से हम एक व्यक्ति जो है पार रहेगा, इस तरह से यहाँ पर हमने क्या कर लेना है, इसका निशान लगा देना है, ठीक है, इस तरह से। इसी तरह से जो वैल्यूज़ होगी थर्ड लेन की, ठीक है, वो भी हमने यहाँ से ही, यहाँ से जो थर्ड लेन के लिए जैसे वैल्यू है eight point two three metre, ठीक है, तो हमने क्या करना है, यहाँ से 20-20 सेंटीमीटर छोड़कर जो कीले लगा के फिर उसके बाद हमने यहाँ से इंच टेप करके हमने यहाँ से वैल्यू जो है मेज़र करनी है, ठीक है। ये वाली जो हमने फर्स्ट लेन के ऊपर से जो स्क्रैच लाइन की हुई है वहाँ से हमने 8.23 मीटर जब आएगा तो उसको भी हमने यहाँ पर मार्क कर लेना है, ठीक है। इसी तरह से उसके फिर 10 मीटर पीछे और 10 मीटर आगे बैटन एक्सचेंज जोन बन जाएगा और 10 मीटर पीछे जो है एक्सेलरेशन जोन बन जाएगा, ठीक है। इस तरह से हमने सभी जो बैटन एक्सचेंज जोन है वो बना लेने हैं सभी लेन्स के लिए, ठीक है। तो उसके बाद हम बात करेंगे ये ऑलरेडी हमने वैल्यूज़ जो है कैलकुलेट कर ली हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे four into four hundred metre relay race, ठीक है। इसमें क्या होता है कि एथलीट, इसमें तीन कर्व की बाउंडेशन होती है। जो फर्स्ट रनर होता है वो अपनी ही लेन्स के अंदर भागता है। सेकंड रनर जो है अप टू ब्रेक लाइन अपने ही कर्व के अंदर भागता है और फिर जो है वो फर्स्ट लेन के अंदर आ सकता है, ठीक है। इसमें एक एथलीट जो है 400 मीटर का डिस्टेंस जो है वो कवर करता है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप इसकी मार्किंग कैसे करेंगे? सबसे पहले तो इसमें हम फुल जो full stagger plus half stagger plus diagonal axis, ठीक है, वो हम कवर करेंगे, क्योंकि ब्रेक लाइन के बाद जो सेकंड रनर है वो कर्व में भागेगा, फर्स्ट लेन की तरफ जब आएगा वो कर्व में भागेगा, तो उसको हम डायगोनल एक्सेस देंगे। तो ऑलरेडी हमने ये वैल्यूज़ फुल अगर कैसे निकालते हैं, स्टैगर कैसे निकालते हैं, डायगोनल एक्सेस कैसे निकालते हैं, हम पुरानी वीडियोस के अंदर हमने इसको डिस्कस किया था। तो जब जो वैल्यूज़ हैं हम वो कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो उसके बाद देखो यहाँ पर जो फुल स्टैगर वो वैल्यू होती है seven point zero four metre और हाफ स्टैगर की वैल्यू होती है three point five two metre, और ये डायगोनल एक्सेस सेकंड लेन के लिए जो आता है उसको ऐड कर कर हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। ऐसे ही सभी लेन्स की जो है हमने वैल्यू कैलकुलेट कर लेनी है। उसके बाद हमने मार्किंग कैसे करनी है, ये तो आ गया यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। सेकंड लेन के लिए यहाँ से स्टार्ट होगा, थर्ड लेन के लिए यहाँ से स्टार्ट होगा। इसी तरह से जो एथलीट है वो ले अपने अपने स्टैगर स्टार्ट लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है जो फर्स्ट रनर्स हैं वो अपनी अपनी लेन के अंदर भागेंगे। सेकंड रनर के लिए जो बैटन एक्सचेंज जोन बननी है उसके लिए क्या करना है कि क्योंकि एथलीट जो है, जो फर्स्ट वाला एथलीट जो है वो पूरा 400 मीटर कहाँ कवर करेगा, यहाँ पर, ठीक है। तो इसके जो जो एक्सचेंज जोन बनेगी, ठीक है, 10 मीटर पीछे 10 मीटर आगे, ठीक है। इसमें हाफ स्टैगर जो है वो लगेगा प्लस डायगोनल एक्सेस, ठीक है। जो बैटन एक्सचेंज दो थर्ड जोड़ का कितना बढ़ेगा, ये जैसे ये seven point three eight metre है तो इसके 10 मीटर पीछे और 10 मीटर आगे, ये जो सेकंड रनर है उसके लिए बैटन एक्सचेंज जोन बनेगा। इसी तरह से सभी के लिए जो बैटन एक्सचेंज जोन है वो अलग अलग बनेंगे सभी लेन्स के लिए। और फिर इस पॉइंट पर आकर इस पॉइंट पर आकर ब्रेक लाइन के पॉइंट पे आकर ये फर्स्ट लेन के अंदर आ सकते हैं, ठीक है। तो एथलीट जो है भागता हुआ सेकंड फर्स्ट सेकंड रनर जो है भागता हुआ आएगा और फिर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर 10 मीटर आगे, 10 मीटर पीछे, 10 मीटर आगे, इसके अंदर जो है एक्सचेंज होगा, ठीक है। ये जो लाइन होगी जो सिर्फ फिफ्थ, फिफ्थ लेन तक ही ड्रॉ की जाती है, ठीक है। यहाँ से जो है अप टू फिफ्थ लेन तक ही ड्रॉ की जाती है, क्योंकि यहाँ से तो एथलीट आएगा तो फर्स्ट लेन के अंदर ही भागेगा, ठीक है। तो इसी तरह से एथलीट जो है, जो थर्ड रनर होगा वो भी कंप्लीट करेगा, ठीक है, यहाँ तक, और इसके यहाँ से बैटन देगा और फोर्थ रनर वाला भी भाग कर जो है यहाँ पर फिनिश कर लेगा, ठीक है। तो ये था four into four hundred metre relay races के लिए हम कैसे मार्क किए जाते हैं। अगर फिर भी आपका कोई इसमें डाउट रह गया होगा तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर जो है आप बता सकते हैं, हम उसके लिए ज़रूर हम कोशिश करेंगे डाउट क्लियर करने की। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। Thank you.